नमस्कार वन इंडिया हिंदी में आपका स्प्वागत है और मैं हूँ आपके साथ विवे आज रन बाकुरे में बात करेंगे एलूसी पर सीज फायर के सौ दिन की भारत और पाकिस्तान के बीच की सरहद यानि एलूसी पर सीज फायर को सौ दिन पूरे हो गए है यानि इन सौ दिनों में सीज फायर का उलहंगन नहीं हुआ और इसका गंभीरता से पालन किया गया इसी को देखते हुए आर्मी चीफ मनोज मुकुंद नर्वने आज कश्मीर घाटी और एलूसी पर हालात का जायजा लेने श्री नगर पहुंचे है यहां नर्वने आर्मी के सीनियर अधिकारियों से सुरक्षा स्थिती पर चर्चा करेंगे साथी लाइन अफ कंट्रोल पर फॉरवर्ड पोस्ट में जाकर भी जवानों से जमीनी हकीकत जानेगे इस बीच सेना प्रमुक्त जैन्रल मनोज म कंद नर्वने ने क्या कहा सूंने में प्री कैश्ता दिजिएक if they continue to observe the ceasefire in letter and spirit, if they stop and desist from trying to push terrorists across and foment trouble in India, then all these small steps will definitely go incrementally to build up that level of trust between the two countries. So, as I said, the onus is entirely on Pakistan to build up on whatever we have achieved so far. Hi, Mr. Naveed, I'm from Nidereka, sir. Do you see the possibility of true production in the valleys in your future, and what's the reading of the situation? As I mentioned just a short while ago, that although the ceasefire is in place, we cannot in any way reduce our levels of alertness and preparedness. We have a counter-infiltration grid to prevent any movement from across the line of control. And we also have a counter-terrorism grid in the hinterland. All these deployments are dynamic, and they depend on the situation and the threat perception. So, from time to time, we do keep reviewing these deployments. And if we feel that the situation permits, then definitely we do take recourse to pulling out some troops from active deployment to the rear areas, so that they also get time for rest and relief, as also for training. But they would not be pulled out ultimately. बतादे कि 24 फर्वरी की रात से ही भारत और पाकिस्तान के बीच सीजफ़ायर लागू है. वैसे तो 2003 में भारत पाकिस्तान के बीच सीजफ़ायर एग्रिमेंट हुआ था. लेकिन पाकिस्तान ने कुछ समय बाद ही इसका उलहंगन शुरू कर दिया था. फर्वरी में इसका गंभीरता से पालन करने को लेकर दोनों देश्चों की आर्मी ने बयान जारी किया. जिसके बाद इन 100 दिनों में सीजफ़ायर का कोई उलहंगन नहीं हुआ. आर्मी सूतरों के मताबिक सीजफ़ायर तो बरकरार है लेकिन पाकिस्तान अधिकत कश्मीर में अब भी आतंक्यों के कैम्प है. साथ ही आतंक्यों की तरफ से घाटी में हत्यार सप्लाई करने की कोशिश भी जारी है. उन्होंने कहा कि घुसपैट की कोशिश में कुछ कमी जरूर आई है. बतादे कि पिछले साल यानि कि 2020 में पाकिस्तान ने 17 साल में सबसे ज़ादा सीजफ़ायर का उलहंगन किया था. तब पाकिस्तान ने 4700 बार सीजफ़ायर का उलहंगन किया. फिलाल इस वीडियो में इतना ही नमस्कार.